Hello guys, welcome back to STBG and this is Sandeep भैया। और गाइस इस वीडियो में बात करने वाला हूं Maharaja Agrasen Institute of Technology Delhi के बारे में। अगर मैं जीजीएस आईपीयू काउंसलिंग के बारे में बात करूं ना, तो यूएसआईसीटी के बाद जो सबसे ज्यादा डिमांडिंग डिमांडिंग कॉलेज है वो है महाराजा अग्रसेन। अब ऐसा क्यों है? और इनफैक्ट मैं एक बात तुम्हें बताता हूं कि mait का प्लेसमेंट 2022 के कंपैरिजन 2023 में कम हुआ था। 2024 का एनआईआरएफ डेटा भी तुम्हें दिखाऊंगा और 2023 का जब एनआईआरएफ डेटा दिखाऊंगा तो तुम इजीली उसे कंपेयर कर पाओगे कि प्लेसमेंट कितना ज्यादा डिक्रीज हुआ है। बट कोई बात नहीं, अगर आपकी परसेंटाइल लो है, आपकी रैंक लो है और आप लो रैंक पर एक अच्छी आरओआई का कॉलेज ढूंढ रहे हो तो this video is for you, क्योंकि ये एक हॉनेस्ट रिव्यू है mait का। बहुत सारी बातें आपको जानने को मिलेंगी और आपको mait लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, आप यहां से इसको क्या कर सकते हो, एक बढ़िया डिसीजन ले सकते हो। इस वीडियो देखने के बाद आप इसको डिसाइड कर पाओगे कि should we have to go for mait और नॉट, क्योंकि अदर स्टेट वालों के लिए तीस पैंतीस हजार पे सीएससी बंद हो जाती है और इस तीस पैंतीस हजार रैंक पर उनके पास हो सकता है इससे बेटर ऑप्शन हो, और इनफैक्ट है भी। होम स्टेट वालों के लिए तो बढ़िया ऑप्शन है क्योंकि ये साठ हजार रैंक तक एडमिशन देता है, साठ सत्तर हजार रैंक तक एडमिशन देता है, तो साठ सत्तर हजार रैंक पे mait के लेवल का कॉलेज तो आपको शायद ही देखने को मिले। बट don't worry guys, तो चलो भाई शुरू करते हैं mait के बारे में। Let's start. अगर मैं mait की बात करूं तो मैं mait की जो फीस है एक लाख तिरालीस हजार के आसपास है। अगर मैं बात करूं कि भैया हॉस्टल फीस कैसा है, तो हॉस्टल फीस काफी वैरायटीज में आपको देखने को मिल जाती है। एक तो विदाउट एसी होता है और एक ए विथ एसी होता है। अगर सिंगल सीटर लेंगे तो भैया फीस से ज्यादा महंगा हॉस्टल पड़ेगा, जितने की मुर्गी नहीं उतना उतने का मसाला। बात समझ में आ रहा है। डबल सीटर लेंगे तो एक लाख बयालीस हजार और फोर सीटर लेंगे एसी में तो एक लाख चौवालीस हजार। मतलब जितने की फीस अगर फोर सीटर में भी एडजस्ट करते हैं तो उससे उससे ज़्यादा की हॉस्टल फीस आपको यहाँ पर देनी पड़ जाएगी। हालांकि कॉलेज के आसपास आपको पीजी वगैरह देखने को मिल जाएगा, don't worry for that. अगर मैं विथ एसी की बात करूं, विदाउट एसी की बात करूं, सिंगल सीटर एक, एक लाख साठ हजार और फोर सीटर एक लाख तीस हजार। अगर हम लोवेस्ट प्राइस को कंसिडर करते हुए देखिए कि चार साल में कितना खर्चा आने वाला है, तो चार साल में यहां से बीटेक करने में ग्यारह बारह लाख का खर्चा आने वाला है। चलो कोई बात नहीं, बहुत ज्यादा महंगा नहीं है, चल जाएगा। Are you getting my point what I am saying to you? Okay, तो आ, मतलब वही दस बारह लाख में आपका यहाँ पर बीटेक हो जाएगा। कैंपस एरिया की बात करूँ तो इकतालीस एकड़ जो कि गूगल पे दिया हुआ है। बच्चों से बात करो तो पता चलता है कि अरे यार कैंपस एरिया तो इससे भी कम है, दस पंद्रह एकड़ मान लो। बट ऑफिशियली गूगल वगैरह, मतलब ऑफिशियली तो नहीं कहूंगा, गूगल वगैरह या हर जगह पर कैंपस साइज इन्होंने इकतालीस एकड़ का ही दे रखा है, बट चलो हम यही मान के चलते हैं। अगर हम बात करें तो इसको उन्नीस सौ निन्यानवे में एस्टैब्लिश किया गया था। एनआईआरएफ रैंक इसकी एक सौ, दो सौ से ढाई सौ के बीच में आती है और बाकी ये सारी रैंकिंग तुम यहाँ पर देख सकते हो। अब अगर मैं बात करें कि mait में एडमिशन कहां से होगा, तो देखो mait में एडमिशन का प्रोसीजर है कि आपको जेईई मेन एग्जाम देना पड़ेगा और उसके बाद जीजीएस आईपीयू का रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा। बेटा जीजीएस आईपीयू का रजिस्ट्रेशन चल रहा है, रजिस्ट्रेशन इनका फिफ्टीन तक चलेगा, तो आप फिफ्टीन से पहले पहले रजिस्ट्रेशन करवा लो। वैसे तो इनका डेट एक्सटेंड होता रहता है, तो बहुत हाई चांस है कि इस बार भी एक्सटेंड हो जाए। तो आपको जीजीएस आईपीयू की काउंसलिंग में बैठना होगा, उसी के थ्रू आपका mait में एडमिशन होगा। और दूसरा एक और तरीका है कि mait में एडमिशन डायरेक्ट भी होता है मैनेजमेंट कोटे के थ्रू, तो उसका अपना अलग रूल है और अब रूल रेगुलेशन है। अगर आप कहोगे तो उस पर मैं वीडियो बना दूंगा, और अगर अदरवाइज अगर आप इसके बारे में और जानना चाहते हो तो किसी वेंडर से मिलने के बजाय आप सीधे कॉलेज से कांटेक्ट कर लो, आपको ज़्यादा अच्छा आइडिया मिल जाएगा। अब बात करते हैं mait में कॉलेजेस कौन-कौन से हैं। तो देखिए यहाँ पर C S C shift 1 और, अ, शिफ्ट 2 में है, मतलब ये इनका मॉर्निंग शिफ्ट में चलता है, इनका इवनिंग में तो नहीं चलता है, लेकिन 12 बजे के बाद चलता है इनकी क्लासेस। तो एक सौ सी, एक सौ अस्सी सीट फर्स्ट शिफ्ट में है और 60 सीट सेकंड शिफ्ट में है। और शिफ्ट देखिए मत सोच लेना कि अरे यार, अ, फर्स्ट शिफ्ट का प्लेसमेंट अच्छा होता होगा, सेकंड शिफ्ट का नहीं होता होगा, ऐसा कुछ नहीं है, दोनों का एक साथ होता है, जिसके अंदर कैपेबिलिटी होगी वही फोड़ेगा। इसी की 180 सीट है, ट्रिपल ई की 180 सीट है, IT की 180 सीट है, एमएई का, ए, 60 सीट है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग का 60 सीट है, सीएस इन IT का 60 सीट है, IT, आ, IT in engineering का 60 सीट है, एआईएमएल और एआईडीएस, ये सारी नई ब्रांचेज हैं, इनके 60-60 सीट हैं। तो ब्रांचेज इसमें भी काफ़ी, अ, तेजी से बढ़ाए गए हैं, तो ये आपको एक आइडिया मिल जाएगा। अब मैं बात करूँ ना तो देखो मेरा मानना है जो इसमें सीएससी, सीएससी स्पेशलाइजेशन या फिर एआईएमएल और एआईडीएस, इनके लिए तो कॉलेज बहुत बढ़िया है। कोडिंग कल्चर आपको बढ़िया देखने को मिलेगा, कंपनीज अच्छी खासी देखने को मिलेंगी, और बहुत और अच्छी बात है कि बहुत सारी कंपनीज जो आती हैं वो, वो, वो कुछ कंपनीज उसमें से ओपन टू ऑल होती हैं, और 90% लगभग 80 टू 90% सीट्स जो 80 टू 90% कंपनीज इसी, इसी को भी अलाउ करती हैं अगर वो टेक कंपनी है तो। सपोज that कोई सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री की कंपनी आई तो ज़्यादातर कंपनियां ईसी को भी अलाउ करती हैं, तो आप ईसीई भी ले सकते हो, लेकिन आपको जाना पड़ेगा किधर, आपको अपना कोर छोड़ के आपको आईटी सेक्टर वालों के साथ ही प्लेसमेंट लेना पड़ेगा, कंप्यूटर वालों के साथ ही बैठना पड़ेगा और वहीं कोडिंग वोडिंग सीखना पड़ेगा और फोड़ना पड़ेगा। बहुत सारी कंपनियां ट्रिपल ए ई को भी अलाउ करती हैं, मान के चलो 60% के आसपास। मैकेनिकल वगैरह को तो बस 30% कंपनी ही अलाउ करती हैं जो आईटी सेक्टर की कंपनी है। अगर मैकेनिकल की कोर कंपनी आ रही है तो डेफिनेटली वो मैकेनिकल को तो करेगी, लेकिन जो बाकी कंपनीज आ रही हैं जो ओपन टू ऑल होती हैं उसमें से कुछ कुछ मैकेनिकल को भी करती हैं, एमई को भी करती हैं और बहुत सारी नहीं करती हैं। तो मैंने जो ट्रेंड देखा है सीएससी के लिए तो बिल्कुल जाओ, ज़्यादा से ज़्यादा ईसी के लिए जाओ, कुछ लोग ट्रिपल ई के लिए भी चले जाते हैं, बट कोर की कंपनियां बड़ा कम आती हैं, चाहे वो ट्रिपल ई की हो या एमई की हो या, अ, मैकेनिकल की हो, as compare to IT sector companies जो सॉफ्टवेयर इंडस्ट्रीज की कंपनीज हैं उनसे अगर कंपेयर करें तो ये काफ़ी कम आती हैं, तो इनके लिए थोड़ी सी अपॉर्चुनिटी कम है। ओके।
पहले तो हम बात कर लेते हैं भाई cut off analysis cut off के बारे में, क्योंकि देखो क्या है ना कि जो भी बच्चा वीडियो देख रहा है, अब मैं चाहता हूं कि भाई अगर तुम इस रैंक के हो तो देखो, अदरवाइज कोई इशू नहीं है। अगर तुम इस रैंक में आते हो तो, तो अगर मैं कट ऑफ की बात करूं तो देखो कट ऑफ मैं आपको दिखाता हूं कि कहां तक एडमिशन हो जाता है ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट। हालांकि स्पॉट राउंड का डेटा इनका अलग है, स्पॉट राउंड की बात ही अलग है, क्योंकि स्पॉट राउंड में तो अस्सी नब्बे हज़ार तक भी एडमिशन हो जाता है और आईपीयू में कई स्पॉट राउंड चलते हैं और स्पॉट राउंड का डेटा आईपीयू अभी फिलहाल में रिलीज नहीं कर रहा है। अगर मैं बात करूं कट ऑफ एनालिसिस के बारे में तो कंप्यूटर साइंस दिल्ली वालों को बासठ हज़ार पे मिला था और आउटसाइडर को इकतीस हज़ार पे मिला था। अब इकतीस हज़ार पे बच्चे के पास और भी ऑप्शंस थे, पर ठीक है। सी एस एन I T में लास्ट एडमिशन 92,000, तो सी एस एन टेक में लास्ट एडमिशन दिल्ली वालों का 92,000 में हुआ था, आउटसाइडर का 45,000 में हुआ था। अब इन 92,000 रैंक में ना mait उसके लिए बेस्ट ऑप्शन था। अगर किसी का सत्तर अस्सी हज़ार रैंक है दिल्ली से है तो this is the best option, आंख बंद करके जाओ, कोई दिक्कत नहीं है। C S C with A I 92,000 और आउटसाइड दिल्ली के लिए 49,000, C S C ने I am L 90,000 और आउटसाइड दिल्ली के लिए 50,000 पे बंद हुआ था। CSE and data structure, sorry data science, CSE with data science 99,000 लगभग एक लाख रैंक तक और आउटसाइड के लिए इक्यावन हज़ार रैंक तक। ट्रिपल ई लगभग लगभग दो लाख तैंतीस हज़ार रैंक पे। देखो अब दिल्ली वालों ने ट्रिपल देखो ट्रिपल ई में इनको बिल्कुल इंटरेस्ट नहीं है, दो लाख तैंतीस हज़ार रैंक तक ट्रिपल ई में एडमिशन इन लोगों ने दिल्ली वालों को दिया और आउटसाइडर वाले फिर भी जा रहे हैं सत्तर हज़ार रैंक पर। अगर एडवांस कम्युनिकेशन में बात करूं तो एक लाख चौहत्तर हज़ार रैंक पर दिल्ली में, आउटसाइडर को पैंसठ हज़ार रैंक पर इन लोगों ने बंद कर दिया था। इसी एक लाख छत्तीस हज़ार पे और आउटसाइडर को साठ हज़ार पे। अब तुम आइडिया देख लेना कि एक लाख छत्तीस हज़ार और साठ हज़ार में कितना बड़ा फर्क होता है। इसी इन वीएलएसआई डिजाइन दो लाख सत्रह हज़ार और आउटसाइडर को सड़सठ हज़ार पे इन लोगों ने बंद कर दिया था। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक लाख पार गया था और आउटसाइडर का उनचास हज़ार पे बंद हो गया था। इंफॉर्मेशन आईटी एंड इंजीनियरिंग एक लाख पंद्रह हज़ार तक गई थी और आउटसाइडर का लगभग लगभग इक्यावन हज़ार पे बंद हो गई थी। एमएई तीन लाख तक गई थी और आउटसाइडर को अस्सी हज़ार पे बंद कर दिया था। मैकेनिकल इंजीनियरिंग भी तीन लाख तक गई थी और आउटसाइडर का बानवे हज़ार पे ही जाके बंद हो गया था। तो मोटा मोटी आउटसाइडर के लिए एक लाख के अंदर ये लोग सब कुछ क्लोज कर दे रहे हैं। बाकी अगर कोई इनसाइडर है तो उसको दो दो लाख तीन तीन लाख रैंक तक आराम से एडमिशन मिलने की संभावना रहती है। लेकिन एक चीज इनसाइड वालों को, जो आउटसाइडर हैं, उनको स्पॉट में फायदा होता है। स्पॉट में जो सीट्स होते हैं ना, ओपन टू ऑल हो जाती हैं। ओपन टू ऑल होने का मतलब यह है कि जो पचासी परसेंट का सीट रिजर्वेशन है जीजीएस आईपीयू के रूल के तहत, जीजे जी जीजीएस आईपीयू की जो काउंसलिंग प्रोसेस है उसमें पचासी परसेंट सीट रिजर्व्ड किन के लिए है भाई, वो ये दिल्ली वालों के लिए रिजर्व्ड है और बाकी पंद्रह percent seat open to all है, यहाँ पे कोई भी बैठ सकता है। स्पॉट में क्या होता है, पूरी की पूरी सीट ओपन टू ऑल कर दी जाती है, तो स्पॉट में बच्चों को काफ़ी ज़्यादा फायदा मिलता है जो आउटसाइडर है। अब मैं एक बात आपको ज़रूर बताऊंगा, वैसे तो मैंने सिर्फ जनरल की बताई और यहाँ पर ओबीसी ओबीसी कोटा नहीं लगता है, बात ध्यान रखिएगा, डिफेंस कोटा वगैरह लगता है।
mait वगैरह के कॉलेजेस में। G G S I P U counselling पर एक डिटेल वीडियो चैनल पर पड़ी हुई है, तो उसको आप देख लीजिएगा बहुत ध्यान से। हम यहाँ पर कॉलेज के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं, ना कि काउंसलिंग के बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। ओके, अब बात करते हैं एनआईआरएफ डेटा से। एनआईआरएफ डेटा को देखते हैं कि mait का एनआईआरएफ डेटा लगभग क्या रहा पिछले साल और, अ, इस साल। तो दो हज़ार चौबीस, दो हज़ार तेईस का जो एनआईआरएफ डेटा था, इसके अकॉर्डिंग इनके पास नौ सौ नवासी बच्चे ग्रेजुएट हुए थे और आठ सौ अड़तालीस बच्चे प्लेस्ड हो गए थे और मीडियन सैलरी इनकी eight point two five L P A की थी, जो कि वेरी गुड है, काफी बढ़िया है, काफी बढ़िया। मतलब जेपी का भी आठ लाख के आसपास का ही है भाई, और जेपी कितना पैसा लेता है, बीस पच्चीस लाख लेता है। चार साल का बीस पच्चीस लाख आराम से जेपी में आप, आपके लगने ही लगने हैं। तो इतना पैसा लेने के बाद भी यही चीज है। इनफैक्ट तुम वीआईटी वगैरह एसआरएम वगैरह देखोगे तो उनका भी आठ दस लाख के आसपास का ही मीडियन पैकेज है, और उनकी फीस तो भैया तीस तीस लाख तक, पच्चीस पच्चीस लाख तक चली जाती है। देख रहे हो। तो आरओआई के मामले में इसीलिए अपन लोग बोल रहे हैं कि this is a good college. अगर इस साल का डेटा देखें तो एक हज़ार तैंतीस बच्चे ग्रेजुएट किए थे, जिसमें से छह सौ पच्चीस बच्चों का ही प्लेसमेंट हुआ था और मीडियन सैलरी घट गई, मीडियन सैलरी वाज सिक्स एल पी ए, तो पैकेज इनका थोड़ा सा घट गया है। अब मैं बात करूं इस साल का हाईएस्ट पैकेज, तो हाईएस्ट पैकेज इनके यहाँ से इक्यावन एल पी ए का रहा है, ठीक है। और दो हज़ार इक्कीस बाईस पिछले साल में जो हाईएस्ट पैकेज रहा था one point one three C R crore का रहा था, तो एक करोड़ तेरह लाख का रहा था, जो कि काफी ज्यादा डिसेंट है। टॉप रिक्रूटर्स की बात करें तो जो भी जितनी भी बड़ी कंपनीज आप IT sector में देखते हो सब आ जाती हैं। माइक्रोसॉफ्ट, गूगल, अमेजॉन। अमेजॉन यहां पर फ्रिक्वेंटली विजिट करती है भाई, फ्रिक्वेंटली विजिट करती है, काफी ज्यादा बच्चों को लेके जाती है। एडोबी हो गया, जेपी मॉर्गन हो गया, मतलब ठीक है, काफी को आपको अच्छी अच्छी कंपनीज आपको यहां पर देखने को मिल जाती हैं। मतलब अगर आपके अंदर कैपेबिलिटी है, अगर आप फोड़ सकते हो तो mait वाले आपको बैठने का मौका जरूर देंगे, बाकी फोड़ना आपकी जिम्मेदारी है। तो यहाँ पे मतलब काफी अच्छी अपॉर्चुनिटीज है, मतलब अपॉर्चुनिटी चल के आएगी, बस आपको अन-, अपने अंदर इतनी स्किल डेवलप करना है कि क्या कर पाओ, आप इनके एग्जाम्स को फोड़ पाओ। ओके, थोड़ा सा हम इसको, अ, पाई चार्ट को, अ, एक बार कंपेयर करते हैं कि प-, पिछले साल और इस साल में कितनी कंपनीज आई और, अ, कितनी कंपनीज ने कितना पैकेज दिया। तो पहले हम पैकेज के हिसाब से बात करते हैं। देखो दस लाख के नीचे, दस लाख के नीचे एक सौ दो बच्चे थे, लगभग लगभग एक सौ दो बच्चे ऐसे थे जिनको पैकेज दस लाख के नीचे मिला था, जबकि यही दो हज़ार बाईस में दस लाख के नीचे पैकेज वाले अड़सठ बच्चे थे। उसके बाद दस से बीस लाख में दो हज़ार तेईस में लगभग लगभग दो हज़ार तेईस में दस से बीस लाख के पैकेज में तैंतीस बच्चे थे और इस, और उसके पिछले साल दस से बीस लाख के बीच में सैंतीस बच्चे थे। अगर मैं बात करूं कि कितने बच्चे इस साल दो हज़ार तेईस में, देखो चौबीस का तो अभी चल रहा है, अभी तो इन्होंने डेटा ही नहीं डाला है ऑफिशियली, तो मैं दो हज़ार तेईस को बाईस से कंपेयर कर रहा हूं, दो हज़ार चौबीस का तो अभी चल रहा है। अगर मैं बात करूं कि किछ, अ, मतलब दो हज़ार तेईस वाले में पचास लाख से ज़्यादा का, अ, प्लेसमेंट कितने बच्चों का हुआ, तो मात्र तीन बच्चों का हुआ, जबकि 2022 में 50 लाख से ज़्यादा का प्लेसमेंट 13 बच्चों का हुआ, जो कि अपने आप में काफ़ी हाई था। और 40 से 50 लाख के बीच 2023 में मात्र 5 बच्चे थे और बाकी इनके यहाँ अगर मैं बात करूँ 40 से 50 लाख के बीच तो पिछले साल मात्र 2 बच्चे थे। और 30 से 40 लाख के बीच एक बच्चे थे, एक बच्चा था। 20 से 30 लाख के बीच 4 बच्चा था और पिछले साल 20 से 30 लाख के बीच में 10 बच्चे थे। तो ये आपको एक आइडिया मिल गया होगा कि कौन कौन कंपनीज आई थी और कितने बच्चों को लेकर गई थी। अगर मैं इसको यहाँ पर डिटेल में दिखाऊं कि कौन कंपनीज कितने को लेकर गई थी, तो देखिए पिछले इस साल माइक्रोसॉफ्ट आई थी, वो 5 बच्चों को लेके गई थी, जो इक्यावन लाख से ज़्यादा का दिखा रहा था उसी का है डाटा। 5 बच्चों को लेके गई थी इक्यावन लाख के पैकेज पर, ठीक है। अब अगर मैं बात करूं गूगल आई थी तो एक ही बच्चे को लेके गई थी 49 लाख के पैकेज पर। उसके बाद से अमेजॉन एक बच्चे को लेके गई थी 34 लाख के पैकेज पर। ये 2023 का डेटा है। 2022 में देखिए आप यहां पर अमेजॉन का आप देखिए, अमेजॉन 21 प्लस 3 प्लस 3 प्लस 3 और प्लस 4, ठीक है, तो 25, ये 25 हो गया और लगभग लगभग ये आपका 9 हो गया, तो 34 बच्चों को लेके गई थी अमेजॉन। देखो 7 8 9 10 11, ये चारों अमेजॉन के ही हैं। अमेजॉन देखो 34 बच्चों को लेके गई थी, देख रहा हो, 34 बच्चों को लेके गई थी 44 लाख के पैकेज पर, एक साथ बल्क में हायर किया था इसने। उसके बाद अटलांसियन 9 बच्चों को लेके गई थी, सीएस और आईटी के 9 बच्चों को लेके गई थी संतावन लाख के पैकेज पर। अब एक चीज तुम्हें दिखेगा, एमएई को कोई पूछ नहीं रहा है <laughs> जो बड़े पैकेजेस हैं उसमें एमएई को किसी ने नहीं पूछा है और ना ही ट्रिपल ई को पूछा है। ईसी को फिर भी अमेजॉन वाले लेके गए थे। बोला ना कि ईसी वाले बच्चों को फिर भी मिलता है अपॉर्चुनिटी कि उन्हें, अम, सीएससी वालों के साथ बैठने दिया जाए, बाकी ब्रांचेस को कोई अपॉर्चुनिटी नहीं मिला था। इसमें भी ना तो एमएई को किसी ने पूछा, ना मैकेनिकल को पूछा और ना ट्रिपल ई को पूछा। इसी में के देखो, इसी में माइक्रोसॉफ्ट पे भी बच्चा गया है, ठीक है, कैंटिक में भी बच्चा गया है, अमेजॉन में भी बच्चा गया है, यहाँ पर भी अमेजॉन में भी बच्चा गया है। तो तुम्हें दिख रहा होगा कि हाँ ठीक है, तो अमेजॉन तो यहाँ हर साल आ रही है, काफ़ी तगड़ा पैकेज दे रही है। तो यहाँ पे तुम्हें दिख रहा होगा कि हाँ ठीक है, अच्छी अच्छी कंपनीज भी आ रही हैं। अमेजॉन डबलिन एक बच्चे को लेके गई थी, ये मतलब, आ, आ, इंटरनेशनल पैकेज था 1 करोड़ 13 लाख का, इस ये तुम देख सकते हो। टील फीड लेके गई थी, 63 लाख का पैकेज दिया था। और इस साल मतलब पिछले साल से कंपेयर करोगे तो तुम्हें लगेगा कि 2022 से 2023 का मामला थोड़ा सा ढीला ला, वैसे मैं बहुत ज़्यादा ढीला नहीं कहूँगा, बट फिर भी ठीक है, 2022 में काफ़ी ज़बरदस्त प्लेसमेंट हुआ था।
इसके कंपैरिजन इसमें कम हुआ है, बट इसमें भी काफ़ी अच्छा खासा प्लेसमेंट हुआ है। और एक चीज़ तुम्हें यहाँ से दिख गया होगा इस चार्ट से कि भैया मैकेनिकल और ट्रिपल ई का क्या हाल है, कोई भी बड़ा पैकेज देने नहीं मिल रहा है। रीज़न क्या है, क्योंकि जो कोर कंपनियां आती हैं वो कभी कंप्यूटर जैसा पैकेज दे ही नहीं सकती हैं, और ये फैक्ट है। अगर कभी दे रही हो, रेयर केस हो तो अलग बात है, बट अदरवाइज स्टार्टिंग पैकेज आपका इतना ज़्यादा का नहीं लगता है, ना सिविल में लग सकता है, ना मैकेनिकल में लग सकता है, ना इलेक्ट्रिकल में लग सकता है। तो इससे आपको एक आइडिया तो मिल ही गया होगा कि कौन सा ब्रांच आपको चूज करना चाहिए। ये बात फैक्ट है, बुरी भले लग सकती हो कि लोग सीएस में भेड़ चाल चल रहा है, लेकिन ये बात फैक्ट है। अगर सीएस आप क्यों ना चले भाई कंप्यूटर में भेड़ चाल, देख रहे हो पैकेजेस, पैकेजेस देखो। अब वहीं बाकी ब्रांचेस को तो इतने हाई पैकेज पे किसी ने पूछा ही नहीं है। तो जब सारे हाई पैकेज सीएस वालों को मिल रहे हैं, कंप्यूटर फैमिली को मिल रहे हैं, तो बच्चे क्यों ना जाएं, एक रीजन। ओके, अब मैं बात, बात करता हूं स्कॉलरशिप की कि यहाँ पर स्कॉलरशिप का क्या मसला है। तो देखो मैं स्कॉलरशिप का सिंपल बताता हूँ, बहुत ज़्यादा जैसे कि प्राइवेट में बहुत ज़्यादा स्कॉलरशिप होते हैं, यहाँ पर बहुत ज़्यादा स्कॉलरशिप्स नहीं हैं। जो गवर्नमेंट के द्वारा, चाहे यूपी गवर्नमेंट हो या दिल्ली गवर्नमेंट हो या तुम जिस स्टेट के हो, जो गवर्नमेंट स्कॉलरशिप दे रही है या सेंट्रल गवर्नमेंट हो, वही वाली स्कॉलरशिप है। हाँ, कुछ मेरिटेरियस स्टूडेंट्स जो हैं, जो टॉपर्स वॉपर्स रहते हैं, इनको फ्री लैपटॉप्स भी आई थिंक मिलता है और कुछ प्राइजेस भी इनको मिलते हैं। तो बस यही है, बाकी as such F W sheet, fee waiver, fee concession या फिर uh, शुल्क प्रतिपूर्ति टाइप की चीज़ें बहुत कम आपको इनके यहाँ देखने को मिलेगी। ओके ओके यहाँ पर एक सोसाइटी है, technical education, technical education society. इस, uh, यहाँ पे मेरिट, uh, जो मेरिट, uh, जो अच्छे मेरिट वाले स्टूडेंट्स हैं are awarded scholarship by the Maharaja Agrasen technical education society. This scholarship is in the form of fee waiver financial assistance. मतलब फी वेवियर या फाइनेंशियल असिस्टेंस के रूप में एक सोसाइटी है महाराजा अग्रसेन टेक्निकल एजुकेशन की, वही मेधावी बच्चों को क्या करती है, स्कॉलरशिप प्रोवाइड करती है। अगर मैं प्रोज की बात करूँ तो प्रोज तो बहुत सारे हैं। एक तो इसमें काफ़ी सोसाइटीज़ यहाँ पर बनी हुई है, और दूसरा यहाँ पर कोडिंग कल्चर काफ़ी अच्छा। अगर मैं को, को, कोडिंग कल्चर की बात करूँ तो कोडिंग कल्चर काफ़ी अच्छा है, काफ़ी बड़ी-बड़ी कंपनीज आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी, और हॉस्टल फैसिलिटीज़ वगैरह भी ठीक-ठाक है। मतलब अगर किसी को, अ, सिंगल सीटर एसी चाहिए तो वो भी मिल जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब अगर मैं कॉन्स की बात करूँ, कॉन्स की बात करूँ तो भैया देखो, पहले तो लैक ऑफ कनेक्टिविटी बहुत, जैसे सूरजमल वगैरह हैं, सूरजमल कनेक्टिविटी के मामले में इनसे बेटर हैं, तो this is a lack of connectivity. और दूसरा अगर मैं बात करूं तो फेस्ट वगैरह, जैसे डीटीयू वगैरह या फिर बाकी कॉलेजों के ज़बरदस्त फेस्ट हैं, बच्चों का कहना था कि यार उतना बढ़िया फेस्ट नज़र नहीं आ, उतना बढ़िया फेस्ट नहीं मिलता है, और कैंपस बहुत छोटा है। बच्चों का अक्सर ये शिकायत है कि भैया कैंपस बहुत छोटा है। मैंने शुरू में ही बताया कि 41 एकर्स तो लिख रखा है, बट बच्चे कहते हैं कि 41 एकड़ से भी कम का है।
अगर मैं बात करूं तो हॉस्टल में नॉनवेज नहीं बनता है, कॉलेज की लोकेशन अच्छी नहीं है, स्पोर्ट फैसिलिटीज़ उतनी अच्छी नहीं है और कोर के लिए कंपनीज कम आती हैं, कोर के लिए कोर कंपनियां कम आती हैं। तो these are the cons and these are the pros of this college. तो आई होप आपको इस कॉलेज के बारे में एक अच्छा आइडिया मिल गया होगा कि आपको M A, M A I T जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए और mait किस रैंक तक मिलता है। एक बेसिक बेसिक जो पॉइंट्स थे mait के, I have already cover in this video. इसके अलावा अगर आपके मन में कोई डाउट हो, लगे कि भैया नहीं नहीं आ, आपने ये चीज़ ही पॉइंट मेंशन नहीं किया, तो आप मुझे बता देना, I will definitely consider it. एक बात और मैं बोलूँगा, यहाँ पे अटेंडेंस के लिए उतनी चुल नहीं है, जो होता ना कि 75% के लिए 80% या 90% अटेंडेंस बता के रगड़ रहे हैं, ऐसा नहीं है। कॉलेज में आपको काफ़ी फ्री टाइम मिलेगा, आप एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटी भी कर सकते हो और साथ ही साथ अपने कोडिंग स्किल पर भी ध्यान सक, दे सकते हो, बाहर के कोर्सेज वगैरह करके भी अपना आप स्किल बढ़ा सकते हो। तो डोंट वरी फॉर दिस। अगर आप में से किसी को हमसे काउंसलिंग कराना हो तो भैया परेशान मत होइए, फोन लगाइए या फिर S T B G academy app download करिए और वहां से जाके हमारे कोर्सेज को बाय करिए। जी G S I P की काउंसलिंग चल रही है, definitely my team will assist you and I will help you in the whole counselling process. तो I hope you are getting my point. तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टाटा एंड जय हिंद।